अगर आप दिल्ली-एनसीआर में रहते हैं तो फिर अपनी 10 साल पुरानी डीजल गाड़ी या फिर 15 साल पुरानी बाइक और petrol car बिल्कुल लेकर सड़कों पर ना उतरें। Delhi Transport Department ने साफ शब्दों में कह दिया कि अगर 10 साल पुराना डीजल वाहन या 15 साल से पुराना पेट्रोल वाहन सड़कों पर दौड़ता हुआ पाया जाता है तो उसे जब्त कर स्क्रैपिंग के लिए भेज दिया जाएगा। दरअसल Delhi में बढ़ते प्रदूषण को लेकर National Green Tribunal यानी NGT बिल्कुल सख्त है। ऐसे में अगर आपने नियम को नजरअंदाज कर 10 साल पुरानी डीजल और 15 साल पुरानी petrol car लेकर सड़क पर उतरते हैं तो फिर उसे जब्त कर सीधे स्क्रैपिंग के लिए भेज दिया जाएगा। Delhi Transport Department ने स्पष्ट कर दिया है कि 1 जनवरी 2022 तक जिन गाड़ियों की समय सीमा खत्म हो गई है उनका रजिस्ट्रेशन रद्द किया जा रहा है। NGT के आदेश पर साल के पहले दिन 1 जनवरी को करीब 1 लाख से अधिक डीजल वाहनों का रजिस्ट्रेशन रद्द कर दिया गया। ये सभी वाहन 10 साल पुराने थे। यही नहीं, आने वाले चंद दिनों में 15 साल पुराने पेट्रोल वाहनों का भी रजिस्ट्रेशन रद्द कर दिया जाएगा। Delhi Transport Department के मुताबिक 15 साल पुराने पेट्रोल वाहनों की संख्या 43 लाख से अधिक है, जिसमें 32 लाख टू व्हीलर और 11 लाख कारें शामिल हैं। लेकिन अगर आपकी कार की कंडीशन ठीक है और आप उसे कबाड़ में नहीं बदलना चाहते हैं तो फिर आपके पास दो विकल्प हैं। आप उसमें इलेक्ट्रिक किट फिट करवाकर चला सकते हैं। इसके अलावा आप Transport Department से नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट यानी NOC लेकर उससे दूसरे राज्यों में बेच सकते हैं। पहले विकल्प की बात करें तो वाहन को दूसरे राज्यों में बेचने के लिए Delhi Transport Department एक NOC जारी करेगी। इसके आधार पर इन गाड़ियों को दूसरे राज्यों में फिर रजिस्टर कराया जा सकता है। हालांकि जिन राज्यों में इनके दोबारा रजिस्ट्रेशन पर प्रतिबंध है उनके लिए ये NOC जारी नहीं की जाएगी। आप Delhi Transport Department से NOC लेकर राजस्थान और मेघालय के सभी जिलों में अपनी पुरानी कार बेच सकते हैं। बिहार के 18 जिलों में ये नियम मान्य रहेगा। वहीं उत्तर प्रदेश के 33 जिलों में Delhi की पुरानी गाड़ियों का रजिस्ट्रेशन हो सकता है। महाराष्ट्र के 26 निगमों जिलों के लिए भी NOC ली जा सकती है। दूसरे विकल्प की बात करें तो सरकार ने अपने आदेश में इन गाड़ियों को इलेक्ट्रिक में कन्वर्ट करने का ऑप्शन दिया है। किसी भी डीजल या पेट्रोल गाड़ी को इलेक्ट्रिक गाड़ी में बदलने के लिए आपको एक इलेक्ट्रिक मोटर या इलेक्ट्रिक कंट्रोलर यूनिट यानी ECU चाहिए। बाजार में कई कंपनियां इस तरह की रेट्रोफिट इलेक्ट्रिक कंट्रोलर यूनिट देती हैं। किसी पुरानी डीजल या पेट्रोल गाड़ी को इलेक्ट्रिक में बदलने का खर्च नई गाड़ी के 15% के बराबर तक पड़ता है। मारुति ऑल्टो जैसी छोटी कार को इलेक्ट्रिक गाड़ी में बदलने का खर्च करीब 2 लाख रुपए तक होता है। बड़ी गाड़ी के लिए यह खर्च।